तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों Samsung galaxy में जो Samsung का गुड लक ऐप होता है दोस्तों, उसके अंदर एक नया मॉड्यूल आया है और उसके अंदर बहुत ही कमाल का एक नया अपडेट आया और बहुत ही शानदार वहां पर नया फीचर जोड़ दिया गया है। बहुत ही शानदार नए फीचर जोड़े गए हैं, जैसे कि वीडियो वॉलपेपर लगाना और थ्री डी वॉलपेपर लगाना। दोस्तों ये नया फीचर क्या है, कैसे इसको यूज करेंगे, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो उसके मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung का जो वंडर ऐप होता है उसके अंदर कमाल के नए फीचर जो कि अभी रिसेंटली अपडेट में आए हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के गुड लक ऐप में। गुड लक की ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना होगा फैमिली वाले मॉड्यूल में और यहाँ पर आपको wonderland मिल जाएगा। wonderland को आपको जाके यहाँ से इसको अपडेट करने पर क्लिक कर देना है या डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर नए ऑप्शन मिल रहे होंगे। तो यहाँ पर आपको तीन नए फीचर मिल रहे होंगे। सबसे पहला जो कमाल का फीचर है वो बताता हूँ। यहाँ पर आपको लिखा है सेकंड नंबर पे वीडियो वॉलपेपर इफेक्ट, मतलब कि आप जो वीडियो, आप जो भी वॉलपेपर है उसको आप अपने वीडियो से बना सकते हैं, मतलब वीडियो जैसा बना सकते हैं। कैसे? तो आपको उसके लिए इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको ऐसा मॉड्यूल दिखेगा, आपको यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है यहाँ पर गैलरी पे। गैलरी में क्लिक करने के बाद आपको अपने यहाँ पर कोई से भी फोटो को ओपन कर लेना है। तो like मैंने यहाँ पर अपना एक कोई सा भी फोटो को यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया। तो आप देखेंगे ये फोटो को मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जो प्लस का आइकन दिख रहा है आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक नया ऑप्शन मिल जाएगा वीडियो की, जो का पहले नहीं आता था, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी कोई सी भी वीडियो को यहाँ पर ओपन कर लेना है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर ये वीडियो को मैंने ओपन कर लिया और उसको आपको ट्रिम कर लेना है, जैसा भी आपको लगे या कोई सी भी वीडियो आपको अपनी उसको ओपन कर लेना है और उसको यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है जहाँ भी आपको उसको लगाना हो। तो like ये वाली वीडियो का मैंने यहाँ पर ऐसा इसको यूं यूं करके यहाँ पर एडजस्ट कर दिया। एडजस्ट करने के बाद आपको करना क्या है, वीडियो सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी को फुल कर देना है और आपको यहाँ पर इसको प्रीव्यू में क्लिक कर देंगे। वापस इसको करना है तो आपको इसको अपने हिसाब से एडजस्ट करना है। जैसे कि मुझे इसका वीडियो का ये इफेक्ट को मैंने वीडियो पे क्लिक करूंगा, वीडियो पे आ गया। इसकी ट्रांसपेरेंसी को मुझे कम और ज़्यादा करना है तो मैंने यहाँ पर फुल कर दिया, ट्रांसपेरेंट फुल कर दिया और यहाँ से उसको एडजस्ट कर दिया। तो जैसा कि उसको एडजस्ट करेंगे तो वो वहाँ पर वैसा एडजस्ट हो जाएगा और अगर आप देखेंगे अब वो एडजस्ट हो गया है। तो अगर मैं अब इसको यहाँ से सेव करूँगा तो जैसा कि मैंने यहाँ पर सेव करा है तो वो वहाँ पर वैसा ही आपको दिखने वाला है। कैसे? जैसे कि मैंने ये सेव कर दिया तो आप देखेंगे यहाँ पर वीडियो यहाँ पर चलती हुई आपको दिख जाएगी। तो सेम ये ऐसा ही वीडियो वॉलपेपर बनेगा। मैंने जल्दी जल्दी में ऐसा बनाया पर बहुत शानदार ये वॉलपेपर बनता है, जैसा कि मैंने अभी बनाया था थोड़ी देर पहले।
तो आप देखेंगे कितना शानदार ये वीडियो वॉलपेपर लगा है। आपको सिंपल इस पर सेट एज वॉलपेपर क्लिक कर देना है। होम स्क्रीन या लॉक स्क्रीन जिस पर भी लगाना है आपको उस पर क्लिक कर देंगे तो वो देखेंगे वो आपका वहाँ पर होम स्क्रीन पे लग गया होगा। आप देख रहे होंगे कितना मस्त ये काम कर रहा है। तो सबसे पहला जो फीचर मुझे काम का लगा वो ये। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो फीचर बताने वाला हूँ उसके लिए मैं वापस आपको यहाँ पर ले जाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे आपको क्या दिया है, add three D effect on portrait mode in wallpaper. आप थ्री डी इफेक्ट लगा सकते हैं, और जो भी पोर्ट्रेट फोटो आपने खींची है अपने मोबाइल से वो भी गैलेक्सी से खींची है। तो उसके लिए वापस आपको उसको ओपन करना है, यहाँ स्टार्ट पे जाना है, यहाँ प्लस पे जाना है, यहाँ पर आपको गैलरी पे जाना है। गैलरी पे जाने के बाद आपको कोई सी भी अपनी पोर्ट्रेट फोटो को ले लेना है। पोर्ट्रेट फोटो मैंने यहाँ पर ले ली। उसके बाद आपको यहाँ इमेज सेटिंग पे क्लिक करना है, इनेबल मोशन इफेक्ट पे आपको यहाँ पर इसको क्लिक कर लेना है और अब आपको इसके एंगल यहाँ से मैच कर लेना है। और आप प्रीव्यू देखेंगे तो आप देख रहे होंगे ये आपको यहाँ पर हिलती हुई आपको दिख रहा है। ये देख सकते हैं आपको यहाँ पर ये हिलता हुआ दिख रहा होगा। तो ऐसे ही एडजस्ट करता है। आप कोई सी भी अपनी पोर्ट्रेट फोटो को यहाँ पर थ्री डी इफेक्ट्स में बना सकते हैं और बहुत ही कमाल का ये वाला फोटो बहुत ही अच्छा लग रहा है। मतलब अगर आप इसको वॉलपेपर में लगाएंगे तो बहुत ही शानदार आपको ये मजा आने वाला है। तो सेकंड फीचर बहुत ही कमाल का है। उसके बाद जो थर्ड फीचर दिया गया है, या बोल सकते हैं ये फर्स्ट फीचर लिखा था, मुझे सही नहीं लगा, बट मैं फिर भी आपको बता देता हूँ, कंफर्म नहीं कह सकता, बट ये थर्ड फीचर मुझे यही लग रहा है। इसमें थर्ड फीचर लिखा है link with wallpaper and sticker resource. जो यहाँ पर थर्ड फीचर लिखा है उसके लिए वापस आपको स्टार्ट पे जाना होगा या प्लस पे जाना होगा और जैसे ही आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है नीचे एक्सप्लोर मोर वॉलपेपर, जो कि थर्ड फीचर यही है। इसमें अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको प्री डिफाइंड बहुत सारे वॉलपेपर्स मिल जाएंगे, पेड, फ्री और न्यू, टॉप फ्री सब यहाँ पर मिल जाएंगे। आप इसको डाउनलोड करके अपने वॉलपेपर में यूज़ कर सकते हैं और कुछ भी इफेक्ट्स डालना हो तो उसको यूज़ कर सकते हैं। तो थर्ड फीचर यही था। मुझे सबसे अच्छा फीचर इसका यहाँ पर जो थ्री डी वॉलपेपर वाला वो लगा। आपको एक बार और बताता हूँ थ्री डी वॉलपेपर कैसे बनाना है। आपको अपनी पोर्ट्रेट फोटो पे क्लिक करना है, इमेज सेटिंग पे जाना है, इसको ऑन करना है और उसको आपको यहाँ से कर लेना है और प्रीव्यू पे क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे कितना शानदार कर रहा है। मैं इसको सेव कर लेता हूँ और आपको सेव करके बताता हूँ। जैसा कि मैंने यहाँ पर इसको सेव कर लिया, सेव करने का इसको सेट एज होम स्क्रीन कर देता हूँ और अब आप देखेंगे ये कितनी शानदार तरीके से यहाँ पर ये वर्क कर रहा है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये वर्क बहुत अच्छे तरीके से कर रहा है। मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।